अब हम लोग पढ़ेंगे फिजियोलॉजी ऑफ मसल कंट्रैक्शन, यानी स्मूथ मसल में जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है वो। ठीक, जैसा कि अभी हम लोग जानते हैं कि स्केलेटल मसल में एक जंक्शन पाया जाता है जिसे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहते हैं। ठीक, तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो है कॉन्ट्रैक्शन में कॉन्ट्रैक्शन को इनिशिएट करता है। तो हम लोग इसमें पढ़ेंगे पूरी फिजियोलॉजी मसल कॉन्ट्रैक्शन की। ठीक, ये बिल्कुल सेम वैसे ही है। ठीक, लेकिन जब वो आएगा तो उसमें आपको न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बनाना पड़ेगा, और जब ये फिजियोलॉजी ऑफ मसल कंट्रैक्शन आएगी तो इसमें अलग डायग्राम बनाना पड़ेगा। ठीक, जो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल होता है, जो मसल की कॉन्ट्रैक्शन होता है उसे कहते हैं मसल ट्विच। ठीक, मसल ट्विच जो होता है, ये ट्विच जो होता है, जो मसल्स फाइबर होते हैं वहाँ उसमें उत्पन्न होता है। ठीक, ये इसी ट्विचिंग की वजह से जो मसल फाइबर होते हैं उनके साइज़ इंक्रीज़ भी हो जाता है, कभी-कभी डिक्रीज़ भी हो जाता है। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम के द्वारा कंट्रोल होता है, ब्रेन या स्पाइनल, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा। ठीक, ये जो मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, ये जो मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है वॉलेंट्री होता है क्योंकि ये ब्रेन के द्वारा कंट्रोल हो रहा होता है। ठीक, और ये इनवॉलेंट्री एक्शन भी देता है क्योंकि ये स्पाइनल कॉर्ड के माध्यम से भी कंट्रोल होता है, लेकिन ये मेनली वॉलेंट्री एक्शन है क्योंकि ये ब्रेन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। ठीक, तो ये डायग्राम देख रहे हैं, इस डायग्राम को आपको देखना है और इसी डायग्राम को बनाना है, और इस डायग्राम में जितने पॉइंट्स दिए हैं उतने पॉइंट्स आपको लिखने हैं। ठीक, तो आपको जो ये घुमावदार जो चीज़ दिख रही है ये हमारी नर्व एंडिंग है। ठीक, ये नर्व एंडिंग है। ठीक, ये जो इसका गोल सा हिस्सा है नर्व एंडिंग का, ठीक, ये साइनेप्टिक वेसिकल है। क्या है? साइनेप्टिक वेसिकल। और ये जो इसके जो बाहर ये जो गोल गोल से जो चीज़ दिख रही है जिसमें धारियाँ निकली हुई हैं, ये आपकी जो है सार्कोलेमा है। ठीक, यानी जो मेम्ब्रेन है वो है नर्व फाइबर की मेम्ब्रेन है। ठीक, तो ये जो साइनेप्टिक वेसिकल होता है इसमें सैक होते हैं, सैक मतलब खाने होते हैं, उन खानों में जो है आपका ये भरा हुआ होता है, क्या कहते हैं, एसिटाइल कोलिन, एसिटाइल कोलिन इसमें भरा हुआ होता है। तो पहले नर्व इम्पल्स आती है, ठीक, जो नर्व के जो एक्सॉन्स होते हैं एक्सॉन टर्मिनल्स पे आती है, ये एक्सॉन टर्मिनल्स पे जो है एसिटाइल कोलिन को रिलीज़ करती है। ठीक, फिर ये एसिटाइल कोलिन रिलीज़ होकर के साइनेप्टिक क्लेफ्ट पर जा कर के जो रिसेप्टर होते हैं मोटर एंड प्लेट पर उनको बाइंड करता है। जब उनसे बाइंड करता है तो एक्शन पोटेंशियल मसल में होने लगता है। ठीक, जब एक बार एक्शन पोटेंशियल हो गया फिर उसके बाद क्या होता है, फिर एसिटाइल कोलिन जो है एसिटाइल कोलिन एस्टेरेज में कन्वर्ट होता है। ठीक, कहाँ पर? साइनेप्टिक क्लेफ्ट में। ठीक, जब एसिटाइल कोलिन एस्टेरेज में कन्वर्ट होता है फिर दूसरा एक्शन पोटेंशियल इसमें स्टार्ट हो जाता है। ठीक, अब एसिटाइल कोलिन क्या करता है, एसिटाइल कोलिन जो होता है, जो क्या ये आपकी जो सार्कोप्लाज्मा रेटिकुलम होती है, ठीक, इसमें जो कैल्शियम, जो आपके कैल्शियम आयंस जो होते हैं वो बाइंड होते हैं, तो ये एसिटाइलकोलिन एस्टरेज उन कैल्शियम आयंस को रिलीज़ करता है, ठीक। फिर ये कैल्शियम आयंस जो हैं रिलीज़ होकर के किससे बाइंड करते हैं, ट्रोपोनिन प्रोटीन से, ठीक। जब ये ट्रोपोनिन प्रोटीन से बाइंड करते हैं, ठीक, तो ये मायोसिन और एक्टिन साइट पर जा कर के फिर बाइंड हो जाते हैं, ठीक। ट्रोपोनिन पे जब ये बाइंड होता है, जब ट्रोपोनिन पे बाइंड हो गया तो वहाँ पर जो एक्टिन और मायोसिन जो होते हैं उन पे जा कर के बाइंड होता है। तो जब जितना कैल्शियम का इन्फ्लक्स होता है उतना ज़्यादा बाइंडिंग होती है, जब बाइंडिंग होती है तो कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक। जब ये कॉन्ट्रैक्शन होता है तो एटीपी का यूज़ होता है, ठीक। मायोसिन का जो हेड है वो एक्टिन से जा कर के बाइंड होता है, ठीक। फिर उसके बाद जो है आगे जब और कैल्शियम आकर के बाइंड होता है, तो जब और कैल्शियम जो है सार्कोप्लाज्मा रेटिकुलम पे आकर के बाइंड होता है, ठीक, तो वो क्या करता है, वो रिस्टोर करता है कैल्शियम आयन को सार्कोप्लाज्म पे, ठीक। जब एक बार होने लगता है, फिर जब हमारी नर्व इम्पल्स ख़त्म हो जाती है, यानी एक नर्व इम्पल्स आई फिर उसके बीच में गैप होता है, जब गैप होता है तो जो आयंस के जो चैनल होते हैं, जैसे मैंने बताया था लिगांड गेटेड आयन चैनल होता है, वो खुलता है। जैसे आप इसमें देख रहे हैं चौथे डायग्राम में, इसमें लिगांड गेटेड आयन चैनल खुल गया है, ठीक, उसमें से कैल्शियम निकल रहा है, कैल्शियम निकल के जो है वो बाइंड कर रहा है, ठीक। फिर जब हमारी नर्व इम्पल्स चली जाती है तो ये चैनल बंद हो जाते हैं, जब चैनल बंद हो जाते हैं तो फिर से कैल्शियम जो है उसी पर आकर के चिपक जाता है, ठीक। जब वहाँ पर आकर के चिपक जाता है फिर उसके बाद हमारी मसल रिलैक्स हो जाती है। तो ये था हमारा फिजियोलॉजी ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन।